Hello hello and welcome everyone, welcome to AcadHub. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका क्लास, कौन सी class? 6th क्लास का पहली कविता जिसका नाम है वह चिड़िया जो। अब ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी और बहुत छोटी सी नन्ही सी पोएम है जिसको हम बड़ी जल्दी खत्म करेंगे, इसको समझेंगे, इसके Question Answers करेंगे और नेक्स्ट चैप्टर पर बढ़ जाएंगे। ठीक है, तो बिना किसी देरी के चैप्टर को फटाफट शुरू करते हैं। थोड़ा जूम और कर लिया जाए। क्या कह रहे हो भैया, अभी और करना है? लो भाई जी और कर लिया। अब बताओ, अब तो दिख रहा है ना? चलो, तो कैसे शुरू होती है? वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। तो ये पहला पैराग्राफ है जो हमको समझना है। तो देखो, ये पोएम के जो कवि हैं उन्होंने अपने आप को एक छोटी नीले रंग की चिड़िया समझा है और फिर ये कहानी इस पोएम को लिखा है। तो वो क्या कहते हैं, वह चिड़िया जो चोंच मारकर, चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने। भैया ये क्या होता है? देखो, जो अनाज के दाने होते हैं ना, जब आप उनको तोड़ोगे तो अंदर से वाइट वाइट कलर के नजर आते हैं। तो इसीलिए कवि ने उनको कहा है दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से, यानी कि इंटरेस्ट से, रस से, यानी कि ओए होए मज़े से खा लेती है, यानी कि वो अनाज को बहुत ही प्यार से खाती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया, यानी कि वो चिड़िया जो बहुत ही संतोषी है, यानी कि इतने से खाने में संतोष हो, वो खुश हो जाती है छोटी-छोटी चीज़ों से। नीले पंखों वाली मैं हूँ। क्या बताया यहाँ पे कि नीले पंखों वाली मैं हूँ। ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है। I hope question इसी के ऊपर आता है इस चैप्टर में कि चिड़िया कैसी है, चिड़िया को क्या पसंद है, बस यही सब। तो आपको ये ध्यान रखना है कि चिड़िया का रंग कौन सा है। मुझे अन्न से बहुत प्यार है। किससे प्यार है? मुझे अन्न से बहुत प्यार है। ठीक है, आ गया समझ में? कितना सिंपल था ना। चलो नेक्स्ट देखते हैं। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर, कंठ यानी कि अपना गला खोलकर, मुंह खोलकर, बूढ़े वन बाबा की खातिर। अब बूढ़ा वन बाबा भैया कौन है? अरे देखो, जंगल होता है ना, जंगल, बस जंगल को ही यहाँ पे बूढ़ा वन बाबा कहा गया है। क्यों? क्योंकि देखो भाई, जो जंगल है वो बहुत पहले से है, तो बूढ़ा है, और वन बाबा यानी कि जंगल की खातिर, यानी कि उनके लिए रस उड़ेल कर गा लेती है, यानी कि वो चिड़िया जो अपना गला खोल कर जंगल के लिए एकदम रस उड़ेल कर, यानी कि मीठा मीठा जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा गा लेती है। वह छोटी मुंह बोली चिड़िया, वो छोटी सी मुंह बोली यानी कि जो जल्दी से बोल पड़ती है। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। मुझे विजन से प्यार है यानी कि दृश्य, जो इतने सुंदर नज़ारे हैं कहाँ के, जंगल के, मुझे उनसे बहुत प्यार है। आया समझ में? चलो नेक्स्ट पैराग्राफ पे बढ़ते हैं।
ओहो कितने चला गया जी, इधर। वह चिड़िया जो चोंच मारकर, पहले चोंच मारा था तो क्या खाया था? दूध भरे जुंडी के दाने। इस बार क्या खाएगी देखते हैं। चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, चढ़ी नदी यानी कि जो जंगल में नदी है वो क्या एकदम तेजी से उफान मारते हुए बहुत तेजी से उसमें लहरें, तो वो चढ़ी हुई है। चढ़ी नदी का दिल टटोल कर यानी कि उसके बीच में से जल का मोती ले जाती है, यानी कि जल का पानी का एक छोटी सी बूंद निकाल के ले जाती है अपनी चोंच से। वह छोटी गर्बीली चिड़िया, कैसी वो कैसी चिड़िया है? एकदम शैतान सी चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, और वो कैसी है? नीले पंखों वाली है। अब तक तो आपको याद हो ही गया होगा कि उसके पंखों का रंग कौन सा है। मुझे नदी से बहुत प्यार है, और इसे किस किस से प्यार है? नदी से प्यार है और विजन से प्यार है यानी कि जंगल से, और फाइनली अन्न से भी प्यार है। तो बस इतनी सीधी सिंपल सी पोएम, मुझे पता है अच्छे समझ में आ गई होगी, इसमें कंफ्यूजन तो है ही नहीं। अब आपको भैया थोड़े क्वेश्चन करा दो तो टेंशन नहीं लेने का जी, चलो थोड़े से क्वेश्चन कर लेते हैं। हाँ जी, तो हम आ गए क्वेश्चन पे, ठीक है। तो क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन कविता से। पहला क्वेश्चन बहुत घटिया है, आपको एक चित्र बनाना है, बनाते रहना, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, फटाफट करेंगे। तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक देना है तो क्या शीर्षक दोगे? शीर्षक यानी कि टाइटल, कोई नया टाइटल देना तो क्या दोगे? कुछ भी दे सकते हो, नन्ही चिड़िया दे सकते हो, सुंदर चिड़िया, परिश्रमी चिड़िया, मेहनत करती थी भाई वो, ठीक है, सिंपल है ना। इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। बताओ भाई किन चीज़ों से। तीन चीज़ें मैं पहले ही बता चुका हूँ इस कविता के आधार पर। देखो लिखना कैसे है, आंसर सीखो। इस कविता के आधार, इस कविता के आधार पर पता होता है कि चिड़िया को दूध भरे अनाज के दाने, नदी तथा जंगल से प्यार है। बस इतना लिखोगे तो भी चल जाएगा। अब आगे उसको एक्सप्लेन कर सकते हो आप। चिड़िया चुंडी के दाने एवं अन्य अनाज के दानों को खाना पसंद करती है। इस चिड़िया को गीत गाना पसंद है, किसके लिए? जंगल के लिए। जंगल से इसे बहुत प्यार है और ये नदी से भी बहुत प्यार करती है क्योंकि वहीं से ये पानी पीती है। तो आप ये सब तो एक्सप्लेनेशन है, मेन आपको तीन वर्ड याद रखने हैं, कौन कौन से? नदी, जंगल और आपके अन्न। चौथा, आशय स्पष्ट करो। देखो आशय स्पष्ट करना बहुत सिंपल होता है, रस उड़ेल कर गा लेती है को थोड़ा एक्सप्लेन करना, ठीक है। तो चिड़िया जंगल में जब अकेली होती है तब वह बिना किसी डर और संकोच के उन्मुक्त भाव से, एकदम खुशी के भाव से गाती है, एकदम दिल खोल कर गाती है। वह मधुर स्वर से, मधुर स्वर में गाती है, उसके स्वर की मधुरता वातावरण में रस घोल देती है। वो इतना अच्छा गाती है कि पूरा वातावरण एकदम सुहाना हो जाता है। चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। सिंपल मतलब है चलती हुई नदी से पानी पी लेती है। अब आपको लिखना कैसे है, छोटी चिड़िया चढ़ी हुई नदी से बिल्कुल भी नहीं घबराती, इतना पानी है वहां पर वो फिर भी नहीं घबराती। उफनती नदी के बीच में से अपनी चोंच में पानी की बूंद लेकर उड़ जाती है, यानी कि लबालब भरी नदी की जला जल राशि। अब देखो इतने टिपिकल वर्ड्स आपको यूज करना नहीं ज़रूरी, आप सिंपल लिखो, मतलब एकदम भरी हुई नदी से अनुमान लगाकर उस जल राशि में से जल का मोती निकाल लेती है, यानी कि एकदम चलती हुई नदी में से वो जल का मोती, छोटा सा एक बूंद पानी की, उसको कहते हैं जल का मोती, निकाल लाती है, ठीक है, समझ में आया, उससे प्यास बुझाती है।
अब हम ये ये बेकार के क्वेश्चन है, इनको छोड़ दो, इसमें कुछ भी नहीं है। अब हम देखते हैं थोड़े एक्स्ट्रा क्वेश्चन। भाषा की बात भी कुछ इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, हटाओ हटाओ हटाओ, आगे बढ़ो आगे बढ़ो। हाँ जी, थोड़े से एमसीक्यू देख लेते हैं, बहुविकल्पी प्रश्न उत्तर, क्योंकि ये आप में आ सकता है, ठीक है। तो चिड़िया आनंदपूर्वक क्या खाती है? क्या खाती है भाई चिड़िया? गेहूं खाती है, मक्का खाती है, ज्वार खाती है या दूध भरे दाने? तो सिंपल है, दूध भरे दाने खाती है, ठीक है। आपको आंसर यहाँ पे मिले हुए हैं। थर्ड, सॉरी, यहाँ पे दूध भरे ज्वार के दाने। अब देखो दूध भरे जो धान है ना, मैंने दाने पढ़ लिया इसको, तो आप ऐसी गलती मत करना, आपको हमेशा आंसर में चेक रखना है। दूध भरे ज्वार के दाने किसको कहा जाता है? जुंडी के दाने, ज्वार के दानों को। अब आपको एकदम क्लैरिफाई हो गया आंसर क्या लिखना है, ज्वार के दानों को, ठीक है। गेहूं के दानों मत लिख देना, ज्वार है राइट आंसर। चिड़िया के पंख के रंग कैसे? अब तो भाई ये रट गया होगा भैया हमको, अब भैया नीले हैं नीले हैं नीले हैं, पागल हो गए नीले नीले करके, तो नीले नीले हो गए, पीले मत कर देना। तो चिड़िया को पसंद क्या क्या है? चिड़िया को क्या पसंद है? फल पसंद है, सब्जी पसंद है, अनाज के दाने पसंद है, मिठाई पसंद है। भैया अनाज के दाने पसंद है, वेरी गुड, आ गया समझ में। चिड़िया किसके लिए गाती है? चिड़िया भाई किसके लिए गाती है? नदी के लिए गाती है, संगीत प्रेमियों के लिए आप जैसे, जंगल के लिए या अपने मित्र के लिए? मित्र तो है ही नहीं बेचारा उसका कोई, तो गाती है जंगल के लिए। चिड़िया को किन चीज़ों से प्यार है? नदी से प्यार है, हाँ जी है, जंगल से, हाँ जी है, अन्न से है, हाँ तो भाई तीनों आंसर हो गए, सिंपल, ठीक है। एक दो और क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। चिड़िया के पंख किस रंग के हैं? भाई कौन से रंग के हैं? चिड़िया का पंख नीले रंग के हैं। चिड़िया कहाँ से मोती ले जाती है? चिड़िया चढ़ी नदी से लिख सकते हो या नदियों के उफनते जल से, जैसे चाहे वैसे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। चिड़िया किसके दाने खाती है? चिड़िया जूड़ी के दाने, जुंडी के दाने, जो कि ज्वार के दाने होते हैं ना, वो खाती है। अनाज के दाने किसके किससे भरे हुए हैं? ये जो दाने हैं ज्वार के किससे भरे हैं? ये दूध से भरे हुए होते हैं, ऐसा कहा गया है। अंदर से वो वाइट होते हैं इसलिए उसे कहा गया है बस, ठीक है। चिड़िया का स्वभाव कैसा है? चिड़िया का स्वभाव संतोषी है, वो सेटिस्फैक्ट्री चिड़िया है, खुश हो जाती है। ये थोड़े से बड़े क्वेश्चन है, इनको भी फटाफट देखते हैं। कविता के आधार पर चिड़िया के स्वभाव का वर्णन कीजिए। चिड़िया का स्वभाव था कैसा? देखो इस कविता में नीले पंखों वाली छोटी सी चिड़िया का वर्णन है। इस चिड़िया का स्वभाव संतोषी है, ये लाइन लिख देना, आंसर नंबर मिल गया आपको। थोड़े से दाने इसके लिए पर्याप्त हैं। ये मुंह बोली है, ये एकांत में उमंग से गाती है, मतलब अकेले रहने में खुश रहती है। ये गर्वीली है, इसे अपने साहस और हिम्मत पर गर्व है, ठीक है। बढ़िया सा आंसर मिल गया, स्क्रीनशॉट ले लिया, वेरी गुड, मैं जानता हूँ ले लिया होगा। चिड़िया किससे प्यार करती है और क्यों? तीन चीज़ों से प्यार करती है, अन्न से प्यार करती है, और किसके लिए आप आगे बढ़ा बढ़ा के लिख सकते हो, ठीक है। उसे विजन से प्यार है, यानी कि दृश्य जो जंगल है, आप जंगल से प्यार भी लिख सकते हो, और उसमें नदी से भी प्यार है, ठीक है। ये तीन चीज़ें बड़ा चढ़ा के लिखने का है, कोई टेंशन नहीं। चिड़िया अपना जीवन कैसे व्यतीत करती है? चिड़िया अपना जीवन प्रेम, उमंग और संतोष के साथ, देखो प्रेम लिखना, उमंग लिखना, संतोष, ये तीन वर्ड लिख दोगे आंसर आपको मिल जाएगा। ऐसे ही आंसर लिखने होते हैं स्मार्ट बन के, ठीक है। वह सबसे प्रेम करती है, एकांत में भी उमंग से रहती है, वो संतोषी है, ठीक है। बार बार देख रहे हो हर क्वेश्चन में सेम आंसर रिपीट करा गया, बस फेर बदल कर दो। यही तो आर्ट है आंसर लिखने की जो आपको सीखनी है हमसे। हम सीनियर्स हैं, आप जूनियर हो, हम आपको सिखा रहे हैं, सीखो। वह थोड़े से में ही संतोष हो जाती है, आज़ाद होने की वजह से वह मीठे स्वर में गाती है, खुशी खुशी गाती है।
उसका स्वर बहुत मीठा है। देखो क्या तरीका आंसर लिखने का, पहले लिख दो कि वो मीठे स्वर में गाती है और फिर लिख दो उसका स्वर बहुत मीठा है। ऐसे ही बढ़ाए जाते हैं नंबर। आंसर को लंबा करना अपनी ट्रिक है, ठीक है। वह गाते और उड़ते हुए अपना पूरा जीवन व्यतीत कर देती है। चिड़िया के गायन की विशेषता है, मीठा गाती है, अच्छा गाती है, खुल के गाती है बार बार। चिड़िया के माध्यम से कवि हमें क्या संदेश देना चाहते हैं? This is an important question जो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है। कवि चिड़िया के माध्यम से खुशी से जीने का संदेश हमें देते हैं। चिड़िया के माध्यम से हमें सीख मिलती है कि हमें थोड़े से में ही संतोष रहना चाहिए। पहला इंपॉर्टेंट चीज़ कि कम में संतोष रहिए। इस कविता में अकेले रहकर भी उमंग से जीने का संदेश दिया गया है। देखो चिड़िया का कोई दोस्त नहीं था, कुछ नहीं था, फिर भी खुश रहती थी। इसके साथ ही कवि हमें बताते हैं कि विपरीत परिस्थितियों में भी हमें साहस नहीं छोड़ना चाहिए, हमें अपनी क्षमता को भी पहचानना चाहिए। इस तरीके की बढ़िया बढ़िया बातें लिख दोगे तो आपको मार्क्स मिल जाएंगे। आई होप आपको पूरा चैप्टर समझ में आया होगा और क्वेश्चन आंसर्स भी समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आज की वीडियो को हम खत्म करते हैं यहीं पे। वीडियो अच्छी लगी हुई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी और बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए, ठीक है। और फ्री हो तो अभी जाओ और अगला चैप्टर भी पढ़ डालो, मैं तो कह रहा हूँ सिंपल है, ठीक है। तो चलो मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and पढ़ते रहिए।